विल्कम स्टूदेंस आज हम लोग जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है एजुकेशन साइन्स और आर्ट ठीक है यह आपके बीए पार्ट वन के पेपर करेंगे और यह बहुत चोटा सा एक टॉपिक के लिए नकसर किताबों में नहीं मिलता है और सब्सक्राइब की हिंदी क कि पुक्स में नहीं मिलता है तो यहां पर मैं आपको इंग्रिश के मैटर को हिंदी में समझा सकते हूं उसके बाद आप इसको अपने शब्दों में लिखेजे आएगा तो इस पर शॉट नोट आता है कि शिक्षा विग्यान है अकला है इस पर ठीक इस तरह से आता है यह तो आप इस पर समझ लीजिए और समझ कर फिर अपने शब्दों में इसको लिखेजेगा तो बहुत छोटा सा टॉपिक है बहुत छोटी सी बात है यह कह रहे हैं कि शिक्षा है वो विग्यान है या कला है या याप शिक्षा को विग्यान के अंतरगत रखेंगे कि कला के अ इसमेंट मेंट have a debate that whether education is science or art. ये एक debate का है that education or intervention should we do vijyana or not. तो सबसे पहले हम को यह बता होंना जिस हम को ओना जिस हम वीगान किसको कहते है, मों सबढ़ जाने कि शिच्षा के तश्चा के तरग अली कि काला के तरग तरग तरग? तो यह बात देए कि first of all try to know what is science. सबसे पहले यह जाने कि विज्ञान क्या है? तो विज्ञान क्या है? विज्ञान क्या है कि science is a systematic body of knowledge in a particular field of the world. यानि कि किसी भी particular field में knowledge का अगर कोई systematic body है, यानि कि science की सबसे four most important चीज़ का है कि उसको systematic होना चाहिए. unsystematic चीज़ को आप science नहीं कह सकते हैं, यानि कि विज्ञान की मूल भूताव शक्ता क्या है? system होगा, एक hierarchy होगी, एक चरण बद्द तरीका होगा, जिसको आप follow करेंगे, जिसकान पालन करेंगे, तब ही वो science कहता सकता है. ठीक, पहली खास बाद, पहली के रिक्तरिस्टिक साइंस होने के लिए. दूसरी, it seeks to discover the general laws regulating the phenomena in that field through observation and experiments. मतलब, यह क्या करता है? seeks to discover the general, seeks मतलब कोशिश रहता है, discover मतलब कोशने कि इसको general laws, जो की साधारा नियम चल रहे हैं, regulating the phenomena, यह कि किसी भी घटना को regulate करने के लिए, उसको नियम तुरिद करने के लिए, जो नियम चल रहे हैं, उनकी खोज में लगा रहता है, किसके through, किस बीदी से, observation and experiments. यहां कि सीजी बात क्या है, कि हमारे इधर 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 जितनी घटनाने हो रहे हैं, उनको किन नियम के तहत हो रहे हैं, उनकी खोज कता है, इसके लिए तरही के अफनात है, तो, एक तो, प्रेक्शन, यानि, observation, उसरा experiments, यहां कि प्रेयोग. आप यह भी पता होगा, कुछ बच्चे science background के हैं नहीं कि एधर इधर इधर क्लास किताब में, उनको जब पहरी बार science के बार में पढ़ते हैं, तो क्या पढ़ते हैं, कि विग्यान जो है, वो जो experiment है, यानि कि प्रेयोग के कुछ चरण होते हैं, यानि कि सबसे पहरे क्या क कुमाना करना चले थे, कि ऐसा होता है, वो सही है या अगर रहते हैं, यानि कि हम उसको accept कर लिए, उसको पिकार कर लिए, या हम उसको रद करते हैं, उसको छोड़ दे हैं, या ये सिद्ध हो जाए, कि ऐसा नहीं होता है, और सबसे और एक और खास बाद यहां में science की, कि science जो experiment होते हैं, वो अगर हम उसे condition में कर रहा हैं, यानि कि अगर हम physics की दिशा में, आप पर बात कर रहें, तो कि उसी tap-daap पर कर रहे हैं, उसी pvr, pvr बोलते हैं, tap-daap पर आयत हैं, अगर उनी दश्वहों में लिएकर हम उसको कर रहे हैं, तो हमेशा कोई भी कही भी, उस result उस experiment को करेगा तो उसका same result आएगा ये बहुत खास बात है साइंस जी है इसलिए कि किसी भी कोने में वो experiment होता है उसको कोई भी replicate कर सकते है और कि दोरा सकता है उसी दर्शा में ये खास बात है जो दर्शाएं experimenter ने दी हैं प्रेव करता ने दी हैं अगर हम साइंस ये मान रहे हैं कि वो systematic body है वो observational, experimented through laws की discovering करती है या वो replication वाली बात है उसमें तो हम कह सकते हैं कि जो शिक्षा है वो विग्यान ही है या वेग्यानिक है किसमें प्रुरकृती में है अपने that yes, education and scientific nature या आप शिक्षा को वेग्यानिक प्रुरकृती का मान सकते हैं क्यों मान सकते हैं क्योंकि ये विजान का systematic body है जो की accumulated through ages यानि कि सदियों से accumulate किया जारा है जोड़ा जारा है संजित किया जारा है इसके थूँ observation and experiments के थूँ टीओ तो अगर हम ये मानते हैं कि विजान systematic है ज़िए मानते है विजान जोब organization और प्रयोगों का सखाव लेता है तो हम ये मान सकते हैं ये कह सकते हैं इस परकाश में यहां शिक्षा भी प्रकृती उसकी वेग्यानी है क्योंकि उसकी body वो systematic है यान का जो सुरोथ और जो ग्यान संचिक किया गया इतने वरशों में उसको प्रेक्शन और प्रेयोग के द्वारा ही संचिक किया गया है और क्या है शिक्षा विग्यार ने इसके समर्थक में एक तत्य और है ऑपने आज पर जाए कि शर्ड में एक तत्य प्रेयोग करें के दिया आज november कुशन अच्य है वेर क्यानिक है अब बैर को रहा है कि लिए फिर बुर्ण रहा है कि let us check what is art तो पहले यह दिए कि कला हम कहते कि इसको नहीं ता हम बता पहा है यह शिक्षा कला है कि नहीं तो कह रहे हैं कि art is mainly used in two senses हम कला का दो अर्थों में में इसको यूज करते हैं पहला कि one for producing something beautiful यह तो यह है कि हम अगर कुछ बहुती सुंदर हमने कृती की जैसे इसे बहुत सुंदर गाया किसे निर्ट बहुत अच्छा रहता है को पेंटिंग बहुत अच्छा रहता है वाव क्या आठ है बहुत बढ़ी है और दूसरा कि another for applying knowledge in realising some useful ends यह फिर हम ग्यान का अनुक्रियो उस दिशा में कर रहे हैं जिससे कि हमको कोई fruitful प्राप्ती हो रही है यानिकि हमको कुछ उत्पादक मिल रहा है useful मिल रहा है तब हम कहते हैं कि यह आर्ट है महीं बारीक से बारीक सर्जी की जाती है यह भी आर्ट है यानिकि हम application of knowledge करें इसे वो कुछ यह सुझने सके हैं यह हम कुछ beautiful created रहता हो आर्ट है यानिकि कला का हम इन दो मायनों में अर्थ इसमाल करते हैं तो इस प्रकाश में का देखे जाएं तो शिशा कहा है in this sort of understanding education should be regarded as an art तो इस दिशा से देखा है तो शिशा भी तो कला है क्यों कि as it attempts to make human activities beautiful and meaningful क्यों क्यों कि मनुशी की जितनी पी क्रिया हैं उनको यह सुंदर बना देती है, सुंदर रूप दे देती है और अर्थ कून बना देती है या अर्थों बनाने का प्रयास सकती है, सुंदर बनाने का प्रयास सकती है तो सुंदर अर्थों में उसकी अनुभूती हो रही है, उसकी परिणिती हो रही है तो यह कला है और क्या कर देती है, it utilizes the knowledge and techniques of its own and other disciplines यह अपने तक्निकों का अपने घ्यान का utilization करती है, other disciplines का भी करती है, जैसे psychology, economics, philosophy यानि कि यह आप देखेंगा, आपनो परते हैं, educational psychology परते हैं, educational philosophy परते हैं, economics of education परते हैं तो यानि कि जो दूसरे हमारे अर्थ के discipline है, उनका भी हम इसे इसे माल कर रहे हैं और हम उसका utilization ऐसे कर रहे हैं कि हमको beautiful और meaningful उसके end में इस दश्चा में देखा जाए, इस प्रकाश में देखा जाए, इस तरीके से देखा जाए तो शिक्षा एक कला भी है, तो शिक्षा है, चुली, तो हम कह सकते हैं कि ये विबाद का और बाद विबाद का विशे नहीं है, कि शिक्षा कला है, बलकि शिक्षा विख्यान भी है और कला भी है, डिपैंड करता है कि हम उसकी नार्थों में इस्तिमार कर रहे हैं, ठीक है तो at last we can conclude that education is both a science and art In fact, it can be said that education is in the process of searching the science in an artful manner यह क्यों कह रहा है कि शिक्षा विग्यान नहीं है कला भी तो ही यह हम इसको इस आर्थों में भी निश्करशिक कर सकते हैं यह शिक्षा विग्यान को खोजने की दिशा में मतलब कला पून तरीके से विग्यान को खोजने की दिशा में प्रया से रख लिया है समझे तो आप इसको अब आपको अपनी समझ से और मैटर से बुक्स से मिल जाए जहां से मिल जाए इसको बढ़ा आपके शॉट नोट जोना लिए कि एक से बिल जहें छोटहा जाए जाए जाँ जाए जाए जाए